उदासियों के वज़ए तो बहुत है जिन्दगी में यारों पर बेवज़ा खुछ रहने का मज़ा ही कुछ और है यह आज तू बता दे या तू जूट बोलना सिखा दे या फिर वो रास बता दे हेलो गाइस वेलकम बैक तो जस्प्री कोली जैनल ऐसा क्या करें कि हमेशा शांती पूर्वग सुखी जीवन व्यतीत करें लोगों के पास खुब पैसा है इज़त है शोहरत है हर खौईश पूरी करने का सामर्थे भी है लेकिन क्या पता है वे अंदर यानि दिल और दिमाग यानि की मांसिक रूप से खुश नहीं है ऐसा क्यों सब खुश होते हुए भी आखिर लोग खुश क्यों नहीं है तो इसका सबसे बड़ा कारण आज की जीवन शैली है तो चलिए जीवन में खुश रहने का राज जानते है सबसे पहले आप सोचिए कि आख के लिए खुश रहने का मतलब क्या है आखिर आप ऐसा क्या चाहते हैं जिसे अपाकर आप खुश हो सकते हैं तो विस्तार से सोचेंगे और पाएंगे कि जब हम छोटे थे तो सोचते थे कि काश हमारे पास ये होता काश हम सब कुछ पा पातें काश कहीं घूम पातें काश हम कुछ खर्च कर पातें लेकिन इस सोचने के चकर में बचपन बीद गया और हम उन चीजों की लालच में अपना हुसमें खो बैठें और जब थोड़ी बड़े हुए तो नौकरी बिजनेज वे इतना व्यस हो गए उसके बाद शादी हो गई तो दिर रत महनत करने लगे फिर जब काम तो थक कर शाम को घर लोटे तो यही सोचने लगे कि यार वो बचपन के दिन सही थे जहाना कोई टेंशन थी जम बन करे ख लिया वही दिन अच्छे थे अब जरा सोचिए जब बचपन था तब बड़े होना चाहते थे अब जब बड़े हैं तो बचपन अच्छा लगने लगा यानि खुद को किसी भी स्थिति में आप खुद से खुश नहीं रखना चाहते जो नहीं है या जो बीद गया उसी को बारे में सोच कर खुद को दुखी करते रहते हैं बस यही आपके खुश नहीं रहने का सबसे बड़ा कारण है यानि जो बिला है जो चल रहा है उस समय के साथ रहना सीख लिया तो आप सबसे सुखी इंसान हैं खुश रहने का कोई पैमाना नहीं होता ये खुद से तैय कर के दिमाग से उत्पन होता है तो चलिए हाउ टू बी हैपे इन लाइफ हैपे सीक्रेट लाइफ के बारे में कुछ पातें और जानते हैं फर्स्ट उफॉल खुद का दूसरों से तुलना करना बंद करें खुश न रहने का सबसे बड़ा कारण है कि लोग अपनी तुलना दूसरों से करते हैं अगर किसी के दूसरों के सुख सुविधा को देखते है तो सोच्टे रगते हैं कि काश मेरे पास भी होता उसके लिए मैनत करना होता है तभी वे चीजें आपके पास आएंगी So, जो आपके पास है सोचिए वैसा किसी के पास नहीं है फिर देखिए, खुद को आप सबसे अलग और खुद में special मानेंगे फिर ऐसा सोचने से खुद को खुश रख पाएंगे Second, बुरे समय से सीख लें हर किसी के जीवन में अच्छे और बुरे दोनों ही दिन आते हैं ये प्रकृति का नियम है हर अंधेरे के बाद उजाला आता ही है So, अगर आपका समय नहीं चल रहा सही तो उसके बारे में बारवार सोचने से अच्छा है उस बुरे दिन से आप अपनी अच्छायां सीख लें ऐसा प्रेंडा ले सकते हैं फिर आगे के लिए खुद को इसको अच्छे दिनों में यूज कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं इसलिए हमें बुरे दिनों से सीख लेनी चाहिए खुद को ऐसा सोचना चाहिए कि ये बुरे दिन आपके लिए एक नए अउसर लाने वाले है बस ऐसे ही सपरात्मत विचार अपने साथ अपने जीवन में रखेंगे तो हमेशा आगे बढ़ते रहेंगे कई बार ऐसा होता है कि हम अपने कारे कुछ रता किसी भी शेत्र में अकसर दूसरों के बिरोसे बैठ जाते हैं उससे बार बार सिफारिश की आस में लगे रते हैं हो सकता है कि वह व्यक्ति आपका हमेशा तो मदद नहीं कर पाए इसलिए दूसरों से उमीद चाज़ा ना लगाएं आप जिस भी शेत्र में कारे रत हैं उसमें खुद को खुद के लिए इतना कारे कुछ रत बनाएं कि लोग आपको पूछें आपके बिना उनको अधूरा लगे फिर आपको दूसरों के उमीद पर नहीं रहना पड़ेगा फिर ऐसे आप खुद को खुश रर पाएंगे फोर्ट हैंग खुद को हमेशा मिशेश बनाएं आज के समय में अकसर देखा जाता है कि लोग जो वर्तमान में होते हैं अपनी उस स्थिती से खुश नहीं रह पाते और हमेशा दूसरों के शानों शौकत को देखकर दुखी होते रहते हैं इसलिए ऐसा सोचना एकदम बेकाल है आप ये सोचिए कि आप जो भी कुछ आपके पास है उसमें आप खुद के लिए स्पेशल है खुद को हमेशा उची नज़ों से देखिए कि आप अपने आप में खास है फिर देखिए आपके जैसे ही सोचने की प्रेड़ना आपके दिल में आएगी आपके विचार बदल जाएंगे और आपको खुशी का अनुपव होगा और आपकी खुशी को रोख नहीं पाएगा फिर्फ फिंग है खुश से निर्ने लेना सेखिए अकसर देखा जाता है कि लोग अपने जीवन के निर्ने खुश से नहीं ले पाते वे अपने निर्ने निर्ने के लिए भी दूसरों पर निर्बर रहते हैं और ये जीवन आपका है आपको अपने नियने खुद से लेने चाहिए इसलिए कोई भी नियने लेने के लिए आपको दूसरे पर नियरम नहीं रहना चाहिए हाँ यदि आप अपना नियरम खुद से नहीं ले पा रहे हैं तो आप किसी की सिलहाँ मशड़ ज़रूर ले सकते हैं लेकि final decision आपका खुद का होना चाहिए क्योंकि हो सकता है कि दूसरे पे निर्बर रहने के बाद वो आपको सही से सला ना दे पाए और बाद में आपको अपनी गलती का एहसास हो तो इसलिए अपना निर्डे खुद देना सीखें अगर आप ऐसा करते हैं तो अपने जीवन मे आप हमेशा खुश रहते हैं स्वस्त रहें मस रहें जीवन में खुश रहने के लिए शरीर का स्वस्त रहना बहु कमजोर बनाती है तो इन सब चीजों और बिमारियों से बचने के लिए अपने स्वास्ते पर ध्यान दे ऐसी चीजें ना खाएं जो स्वास्ते को नुक्सान पहुचाती है इसके इरावा स्वास्ते को अच्छा रखने के लिए रोज सुबह जल्दी उठे टहले हैं व्यायान करें योगा करें नियमी दिन चर्या के साथ दिल बिताएं उच्छी समय पर भोजन करें और फरपून नीर ले तो ये कुछ नियम थे जिन्दगी को खुशाल बनाने के अगर हम जिन्दगी में ये नियम उतार लेते हैं तो हमारे जिन्दगी भी खुशाल और सुखी हो जाएगी तो आज यही पर ये व्लॉग खतम करते हैं आशा है कि आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा और अगर आया है तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में बताइए कि आप इस व्लॉग से खुश हैं तो आज के लिए यही व्लॉग समात होता है धन्यवाद